Hello guys, very good morning and welcome back Sarkari Pariksha. Guys मैं छवि, चलिए आप लोगों को यहाँ पे रोज सुबह मैं करंट अफेयर पढ़ाती हूँ। तो गाइस आज फिर हमारी करंट अफेयर की क्लास है, उसको देखने से पहले हम प्यारा सा एक गुड मॉर्निंग थॉट देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। क्या है आज का हमारा गुड मॉर्निंग थॉट? जो अपनी ज़िंदगी में कुछ पाना चाहते हैं वो समुंदर में भी पत्थरों के पुल बना लिया करते हैं या पुल बना लेते हैं ना। वही जो अपनी लाइफ में कुछ अचीव करना चाहते हैं, कुछ पाना चाहते हैं, वो क्या करते हैं गाइस, समुंदर में भी पत्थरों के पुल बनाकर और एकदम पार कर लेते हैं समुद्र को भी। मतलब कहने का मतलब ये है, अब ये मत कहना कि मैडम क्या हम जाएं हम भी पत्थरों के पुल बनाएं, ऐसा नहीं है। पत्थरों के पुल बनाने का मतलब है कि बहुत ही कठिन कार्य को करना है ना, बहुत ही कठिन कार्य को करना समुद्र में पत्थरों का पुल बनाने का मीनिंग होता है, है ना। तो गाइस बहुत मुश्किल से मुश्किल जो है समय में भी निकल जाते हैं, बहुत मुश्किल से मुश्किल कार्य को भी फतेह कर लेते हैं, है ना। तो यही मीनिंग है इसका। तो भाई बड़ा ही प्यारा सा गुड मॉर्निंग थॉट था आज का। चलिए तो बिना देरी किए हुए हम करते हैं क्लास को स्टार्ट, है ना। तो ये जब भी तो कहते हैं कि चाहे कोई भी प्रॉब्लम हो, चाहे कोई भी मुसीबत हो, है ना, बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं होती, बस डट के खड़े रहो, डट के लगे रहो, हमेशा मेहनत करते रहो, कुछ ना कुछ आपका जो गोल है उसे पा ही लोगे कभी ना कभी। तो देखिए आज है 19 अप्रैल, है ना, तो आज हम 19 अप्रैल की क्लास को देखेंगे। ओके, रोज सुबह होती है गाइस 7 बजे मेरी क्लास डेली होती है, 7 A M class. Okay, daily current affair मेरा यहाँ पे चलता है। लास्ट में स्टैटिक जी के को भी हम कवर करते हैं, तो आप लोग लास्ट तक बने रहेंगे, है ना। चाहे कोई भी एग्जाम हो गाइस, कोई भी एसएससी का एग्जाम हो, वन डे एग्जाम कोई भी हो, बैंकिंग हो, रेलवे हो, कोई भी स्टेट एग्जाम हो आपका, सबके लिए मेरी क्लास जो है करंट अफेयर की बहुत इंपॉर्टेंट होती है। सारे एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं इसको करंट अफेयर की क्लास को आपके सामने लेकर आती हूँ, है ना। चले तो बिना देरी किए हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं, है ना। ओके चलो एक बार चेक कर ले रहे हैं कि ऑडियो भी ठीक है कि नहीं। बिल्कुल सही है भाई, वीडियो भी ठीक है, ऑडियो भी ठीक है, है ना। चलो तो जल्दी जल्दी से भाई लाइव आ जाओ, है ना। देखो आप लोग ना, जब अगर मैं एक दो मिनट लेट हो जाऊँ ना तो कहते हैं मैडम कहाँ लेट हो गए हैं, और जब मैं जल्दी आऊँ ना तो बेटा पता नहीं कहाँ लेट रह जाते हो तुम लोग। चलो देखते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बिना देरी किए हुए, आते रहो आराम आराम से। किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान ने नासा कैलटेक के सहयोग से लौ की मल्टी स्पेक्ट्रल इमेजिंग के लिए कम लागत वाला कैमरा विकसित किया? तो गाइस कुछ नहीं है, ये एक कैमरा है, ये विकसित किया है किसने? ये नासा, नासा कैल, नासा ने कैलटेक के सहयोग से, ठीक है, नासा कैलटेक के सहयोग से ये मल्टी स्पेक्ट्रल इमेजिंग के लिए, ठीक है, मल्टी स्पेक्ट्रल इमेजिंग के लिए कैमरा विकसित किया है, ये बताना है। तो किया है, किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान ने? तो भैया ऐसी कौन सी भारत की आईआईटी है जिसने इसको विकसित किया है? चलो good morning Sonal Pandey, very good morning my dear, very good morning. और कौन है? Vikas, Vikas very good morning. चलिए ओके, चलो राम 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 कृष्णा राम राम। चलो देखते हैं यहाँ पे हमारे क्वेश्चन का आंसर देखते हैं भाई, आंसर क्या होगा, है ना, आप लोग आंसर करेंगे। चलो भाई सुबह सुबह चेहरा कैसे सूजा सूजा सा रहता है ना, मेरा फेस सूजा सूजा लग रहा होगा आप लोग को, है ना। चलो तो क्या हुआ, कौन सी आईआईटी है? पहली बार तो इसको याद रखेंगे। देखो ये एक कैमरा है, ठीक है, मैं आपको थोड़ा थोड़ा बता दूं इस कैमरे में क्या खासियत है। देखो पहले जो पिक्चर चार कैमरों से खींची जाती थी, पहले जो पिक्चर चार कैमरों से खींची जाती थी, है ना, वो अब क्या है, ये अकेला, ये एक कैमरा ही काम कर देगा। सोचो इतना अच्छा है। अभी इसके बारे में हम डिटेल में देखेंगे, है ना। पहले जो पिक्चर चार कैमरों को मिलाकर खींची जाती थी एकदम क्लियर, है ना, एचडी पिक्चर, वो ये अकेला ही खींच देगा, है ना। तो ये यहाँ पे थोड़ा सा इसने किया। अब देखो तो थोड़ा सा हम यहाँ पे ध्यान देंगे गाइस, क्योंकि देखो नासा है ना, नासा के सहयोग से, ठीक है। तो भैया नासा की स्थापना के बारे में पूछ लेगा कि नासा की स्थापना कब होती है, तो भाई कब होती है, उनतीस जुलाई, है ना। नासा की स्थापना कब होती है, उनतीस जुलाई, कब, 1958 को, है ना, उन्नीस सौ अट्ठावन को जो है नासा की स्थापना होती है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक। नासा की स्थापना होती है, ठीक है, उनतीस जुलाई 1958 को जो है नासा की स्थापना होती है। नासा का हेडक्वार्टर अगर हम देखें, हेडक्वार्टर है ना, हेडक्वार्टर अगर हम देखते हैं बच्चा पार्टी, तो कहाँ पर है, वॉशिंगटन डीसी। वॉशिंगटन डीसी में क्या है, नासा का हेडक्वार्टर है, ठीक है। तो ये हेडक्वार्टर भी याद रखना है। और आप सभी को पता है कि नासा क्या है, यूरोप मतलब उसकी अमेरिका की, अमेरिका की एक स्पेस एजेंसी है, यूएसए की स्पेस एजेंसी है, है ना। तो ये तो सभी को पता हो। Good morning Rajiv Malik, very good morning. Kuldeep very good morning. चलो मैम मैं नहीं दिख रहा, बिल्कुल दिख रहे हो कुलदीप, क्यों नहीं दिख रहे भाई? गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, हर टाइम थोड़ी आपके कमेंट्स ही देखेंगे, है ना। चलो तो यहाँ ध्यान देंगे, आंसर क्या होगा, आंसर तो करो, आंसर दिखो करोगे तभी तो दिखोगे। क्या होगा, ऑप्शन होगा आईआईटी इंदौर, है ना, आईआईटी इंदौर ने किया है ये, ध्यान रखेंगे, नासा के साथ सहयोग, ठीक है, मल्टी स्पेक्ट्रल इमेजिंग कैमरे के लिए, ठीक। अब यहाँ पे इंदौर के बारे में थोड़ी सी बात कर लें भाई, इंदौर, ठीक है, इंदौर, इंदौर की हम बात करते हैं बच्चा, तो इंदौर, इंदौर जो है आप सभी को पता होगा कि हाल ही में अभी पिछले साल क्या घोषित किया गया था गाइस, वाटर प्लस सिटी, है ना, वाटर प्लस प्लस सिटी जो है इंदौर को घोषित किया गया था, ठीक है। तो पूछ लिया जाए भारत का पहला वाटर प्लस सिटी कौन बना था, तो इंदौर बना था, ठीक है। और जो इंदौर है गाइस, ये स्वच्छ शहर है ना, स्वच्छता इंडेक्स में भी नंबर वन है, मतलब सबसे क्लीन सिटी है, सबसे स्वच्छ शहर है, ठीक है। तो पूछ लिया जाए भारत की सबसे क्लीन सिटी का अवार्ड किसको मिलता है पुरस्कार, तो इंदौर को पिछले कई बार से मिल रहा है, कंटिन्यू मिल रहा है पिछले कई बार से, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है, सबसे क्लीन शहर का अवार्ड भी इंदौर को मिल रहा है, ठीक। तो इंदौर के बारे में याद रखना है, इंदौर किसका शहर है, इंदौर माय डियर एमपी है ना, एमपी का शहर है इंदौर, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक। एमपी पता नहीं क्या लिख रहे थे, क्या आ गया, ठीक है। तो आईआईटी इंदौर, देखते हैं इसके बारे में कुछ। ओके चलो, गुड मॉर्निंग जो भी बाद में जुड़े हैं सबको good morning, good morning, good morning. चलो आंसर किया करो तब तो नाम लेंगे ना तुम्हारा। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी आईआईटी इंदौर ने अमेरिका के नासा कैलटेक और ठीक है स्वीडन के गोथनबर्ग विश्वविद्यालय के सहयोग से एक कम लागत वाला, देखो कम लागत वाला, एक तो इसमें खर्चा भी कम आएगा इस कैमरे में, ठीक है, कैमरा है, ठीक है, कैमरा सेटअप विकसित किया है जो एकल डीएसएलआर कैमरे का उपयोग करके एक लॉ में चार, ठीक है, चार रासायनिक प्रजातियों की मल्टी स्पेक्ट्रल इमेजिंग प्रदान करेगा। कुछ नहीं है, आपको याद रखना है कि पहले जो है अगर हम बात करें तो ऐसे डीएसएल चार कैमरे एक इस टाइप की पिक्चर एकदम एचडी क्वालिटी के लिए पाते थे, लेकिन अब क्या है ये एक ही कैमरा ऐसा काम करेगा। तो भाई किसने, आईआईटी इंदौर और इसने नासा के साथ मिलकर ये जो है कैमरा विकसित किया है, ठीक है, इसके सहयोग से, ठीक। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है। और ये बहुत ही कम लागत का है, बस इतना सा ही याद रख लो, और इसमें कुछ भी नहीं है याद करने वाला, ठीक। बस आईआईटी इंदौर याद रखेंगे, नासा याद रखेंगे। चलो ओके, चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर करेंगे Ashish Ranjan. Good morning Ashish Ranjan, very good morning. चलो है ना, लेट मत हुआ करो भाई, जल्दी जल्दी आया करो क्लास में, जल्दी जल्दी, है ना। अगर मैं एक मिनट लेट हो जाऊँ ना तो भैया इतनी सारी शिकायतें होती हैं बच्चों की मुझसे कि मैडम लेट हो गए, है ना। अब मैं शिकायत करूँ फिर क्या करोगे, हैं। चलो, भारतीय खिलाड़ी शैली सिंह ने भारतीय इतिहास में दूसरी सबसे लंबी छलांग लगाते हुए, छलांग लगाते हुए एशियाई खेलों के लिए क्वालिफाई किया। उन्होंने कितने मीटर की छलांग लगाई भाई, कितने मीटर की? अब देखो एशियाई खेलों में सबसे लंबी छलांग मतलब वही लॉन्ग जंप की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है भाई यहाँ पे? लॉन्ग जंप की बात हो रही है, ठीक है। तो लॉन्ग जंप में किसने, नाम क्या है, शैली सिंह, है ना। ये क्या है, दूसरी खिलाड़ी बन गई भारतीय इतिहास में, दूसरी ऐसी खिलाड़ी बन गई हैं जिन्होंने इतिहास रच दिया है। कोई बता सकता है मुझे प्रथम खिलाड़ी कौन है, है ना, पहली, पहली कौन है ये मुझे बता दो जरा, जो जिन्होंने ये जो है उपलब्धि हासिल की, पहली कौन है। चलो आंसर भी करो, आंसर भी करो, सिर्फ क्लास देखने के लिए नहीं बुलाते आपको, आंसर भी करो, चलो, है ना। आंसर नहीं करोगे तो कैसे यहाँ पे खुद को, खुद का मूल्यांकन कर पाओगे। क्या होगा भाई, सिक्स पॉइंट सेवन सिक्स होगा, ठीक है। सिक्स पॉइंट सेवन सिक्स मीटर की जो है इन्होंने छलांग लगाई है, किसने, शैली सेन ने, ठीक है। आंसर भी किया करो बिल्कुल, ओके। अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको ये याद रखना है गाइस, हम बात करें एशियाई खेल, है ना, एशियाई खेल पहली बार कब शुरू हुए, हम बात करते हैं एशियाई खेलों की।
एशियाई खेल, एशियाई खेल फर्स्ट टाइम कब शुरू हुए, ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है अभी बताते हैं। 1951 में ये है स्टार्ट होते हैं पहली बार। कहाँ पर होता है पहला एशियाई खेल? तो भाई नई दिल्ली में, है ना। तो ये इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हमारे प्यारे भारत में होते हैं। किसमें? भारत में, ठीक है। अब तक कितने एशियाई खेल हो चुके हैं बच्चा? अब तक तो ये अब तक 18 है ना, 18 एशियाई खेल हो चुके हैं। तो ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक। तो और ये चीज़ आपको याद रखना है, अभी लास्ट टाइम, अभी लास्ट टाइम एशियाई खेल कहाँ पे हुआ था? अभी लास्ट टाइम कब हुआ है भाई? अभी 2022 में हुआ है ना, अभी 2022 में लास्ट टाइम कहाँ हुआ है? तो ये हुआ है चीन में, है ना, चीन में। और ये कितने सालों में होते हैं एशियाई गेम्स? तो ये प्रत्येक 4 साल में, है ना, 4 साल, 4 वर्ष में एक बार होते हैं एशियाई खेल, ठीक है। तो ये चीज़ थोड़ा सा एशियाई खेलों के बारे में आपको याद रखनी है, थोड़ी सी चीज़ें हमें पीछे पिछली भी याद रखनी होती है, है ना। ओके, तो ये चीज़ अच्छे से याद रखेंगे। अब यहाँ पे गाइस एक चीज़ याद रखनी है, मैंने पूछा कि प्रथम कौन सी थी, तो भाई कौन सी थी? अंजू बीबी जॉर्ज, ठीक है। प्रथम थी यहाँ पे अंजू बीबी जॉर्ज। बताए, बताते नहीं हूँ आंसर, है ना, बताते नहीं हूँ आंसर बिल्कुल भी, बड़े ही बेकार से बच्चे हो गए हो, आंसर करने में पता नहीं क्या प्रॉब्लम होती है। अंजू बॉबी जॉर्ज, ठीक है, अंजू बॉबी जॉर्ज, ठीक है। तो ये भाई ये कौन है? ये पहली व्यक्ति है जिन्होंने जो है ऐसी भारत में लंबी छलांग लगाकर इतिहास रच दिया था, ठीक है। तो ये दोनों का नाम याद रखना है। चलिए Sumer study, very good morning, एकदम बढ़िया सुमेर, एकदम बढ़िया है, चलो ओके बिल्कुल। चलो Akhilesh Chaubey, very good morning, very good morning. अच्छा कल क्या हुआ था बच्चों, ध्यान रखेंगे, शैली सिंह ने जो है दूसरी व्यक्ति बन गई है जिन्होंने सबसे लॉन्ग लंबी जो छलांग लगाई है लॉन्ग जंप करने वाली, ठीक है। पहली कौन है? तो अंजू बॉबी जॉर्ज है, ठीक। और एशियाई खेलों के बारे में अच्छे से याद रखेंगे, 1951 से स्टार्ट होते हैं, पहली बार नई दिल्ली यानी भारत में होते हैं आयोजित। अभी लास्ट टाइम कहाँ, चीन में आयोजित हुए हैं, 4 साल में एक बार आयोजित होते हैं, ठीक है। ये चीज़ याद रखनी, अब तक जो है 18 संस्करण इसके हो चुके हैं, ठीक है। कुछ नहीं है यहाँ पे अंजू बॉबी जॉर्ज के बारे में, बस नाम याद रखना है, ठीक है। पहले पहले कौन थी? अंजू बॉबी जॉर्ज ने रिकॉर्ड कायम किया था, जो कि अब है ना। चलो बस इतना ही याद रखना है और कुछ नहीं। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा यहाँ पे कल कल की बात आ रही, मतलब कल पता है क्या, 8 क्वेश्चन करे थे, 8 क्वेश्चन पे ही क्लास स्टॉप हो गई थी भाई, लाइट चली गई थी, है ना, लाइट चली गई। अब क्या करते, पछताते रह गए हम, 8वां क्वेश्चन करा रहे थे, लाइट चली गई, क्लास बंद, है ना। तो बच्चे सोच रहे होंगे कल क्या मैडम ने क्लास बंद कर दी, तो भाई लाइट चली गई थी। चलो, किस इतालवी खिलाड़ी ने पुर्तगाली ग्रैंड प्रिक्स दो हज़ार तेईस में पहली बार मोटो जीपी, ठीक है, मोटो जीपी स्प्रिंट खिताब जीता। तो भाई यहाँ पूछा जा रहा है कि मोटो जीपी स्प्रिंट खिताब जीता है किस इटालियन जो है प्लेयर ने, ठीक है, कहाँ पर? पुर्तगाली ग्रैंड प्रिक्स 2023 में, ठीक है, पुर्तगीज जो ग्रैंड प्रिक्स 2023 है उसमें पहली बार किस इटालियन प्लेयर ने मोटो जीपी, है ना, मोटो जीपी स्प्रिंट जो है पुरस्कार जीता है? ये मेरी क्लास आंसर करो। चलो ओके, बी आशीष कह रहे हैं बी, सुमेर स्टडी कह रहे हैं बी। चलो Badal Sharma, nice seeing you after a long time, okay अच्छा बादल, चलो तो ध्यान देंगे भाई क्या होगा यहाँ पे, बी तो नहीं होगा भाई, पूरी क्लास कैसे बी तुक्के मार रही थी, बी नहीं होगा ए होगा, आंसर होगा ए, ठीक है, आंसर होगा ए। अब थोड़ा सा हम देख ले रहे हैं भाई पुर्तगीज के बारे में, है ना, पुर्तगाली आप सभी को पता है पहले यूरोपीय, है ना, जब यूरोपीय कंपनियां भारत में स्टार्ट हुई थी तो ये क्या थे भाई, फर्स्ट थे, है ना, पहले यूरोपीय थे जो भारत में आए थे। अब पहला पुर्तगीज जो भारत में आता है, पहला हम बात करें, पहला अगर कोई पुर्तगाली आता है भारत में तो कौन था भाई, चौदह सौ अठानवे में, 1498 में आया था बच्चा पार्टी। कौन आया था, कौन आया था, वास्को दी गामा, है ना, वास्को डी गामा पहला यात्री था, यूरोपीय यात्री था जो भारत में आया था, ठीक है, ये याद रखना है। गाइस पुर्तगालियों की ही हम बात करें कि पुर्तगाली, जो पुर्तगाली हैं, पुर्तगालियों की देन क्या है भारत में, तो भाई तंबाकू, है ना, तंबाकू क्या है, पुर्तगालियों की ही देन है, याद रखेंगे भारत में तंबाकू पुर्तगालियों की ही देन है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन बनता है कि पहला पुर्तगाली वायसराय कौन था, जल्दी से आंसर करो, एक क्वेश्चन का आंसर कर दो बस, पहला पुर्तगाली वायसराय कौन था? चलो ठीक है, विश्व चैंपियनशिप में फ्रांसिस्को बगनिया ने अमेरिका के मोटो जीपीटी स्प्रिंट की ग्रैंड प्रिक्स में आसानी जो है आसान जीत हासिल की। तो भैया किसको मिला था ये पुरस्कार, तो ये मिला था फ्रांसिस्को बगनिया को पुरस्कार मिला था, ठीक है। तो हमारे इंडियन नहीं है तो बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है इनका नाम, बस याद रख लेंगे थोड़ा सा ऊपर ऊपर से मोटा मोटे, ठीक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, अगला क्वेश्चन। ओके बिल्कुल, फर्स्ट पुर्तगीज चौदह सौ अट्ठावन में वास्को दी गामा था जो, ठीक है, भारत के, ठीक है, खोज, भारत की खोज नहीं किया था, गलत गलत गलत, फिर फिर गलत। वास्को डी गामा ने भारत की खोज नहीं की थी, भारत पहले से अस्तित्व में था यूरोपियों के, भारत की खोज नहीं, इसने क्या किया था, भारत के लिए समुद्री रास्ते की खोज की थी, याद रखेंगे गलत। यही क्वेश्चन आपसे एग्जामिनर पूछता, अभी सीएचएसएल में बच्चे गलत करके आए इस क्वेश्चन को जब मैंने एनालिसिस कराया, ठीक है, ध्यान रखेंगे समुद्री रास्ता, समुद्री रास्ते की खोज की थी भैया इसने भारत के लिए, ठीक है, भारत के लिए किसने? वास्को दी गामा ने। तो ये चीज याद रखनी है, वास्को दी गामा ने भारत के लिए समुद्री रास्ते की खोज की थी। समुद्र से होते होते कहाँ पहुंचा? केरल के कोच्चि, केरल के कोच्चि, केरल के कालीकट तट पे, है ना, कालीकट तट पे पहुंचा। अच्छा, यहाँ पे मैंने एक चीज पूछी थी, पहला जो है, पहला मैंने पूछा कि पहला पुर्तगीज है ना, पहला पुर्तगाली वायसराय कौन था? किसी ने आंसर नहीं किया, है ना, किसी ने आंसर नहीं किया, बड़े ही नालायक हो। यहाँ पे ध्यान रखना है, पहली बार तो याद रखें कि पुर्तगालियों की पहली फैक्ट्री, ये इंपॉर्टेंट है, पहली फैक्ट्री, पहली फैक्ट्री या कोठी या कारखाना कुछ भी कह देंगे इसको, कोठी भी कह देंगे, कारखाना भी कह देंगे, है ना। कहाँ पर थी भाई? तो ये कोची में थी, ठीक है, कोचीन, ठीक, कोचीन या कोची अगर आपको कुछ भी मिल जाए तो यहीं पे थी, ध्यान रखेंगे पुर्तगीज की पहली फैक्ट्री। ओके, ये चीज याद रखनी है। और ये तो सभी को पता ही होगा पुर्तगीज पहली बार भाई कहाँ पर आते हैं, तो कालीकट, है ना, कालीकट बंदरगाह पे आता है केरल, है ना। तो ये चीज आपको याद रखना है। अब मैंने पूछा था पहला पुर्तगीज वायसराय कौन था, जल्दी से एक और मौका और दे रही हूँ, जल्दी से आंसर करो। पहला पुर्तगीज वायसराय कौन था? ठीक है, आशीष का आंसर आने लगा फोर का सी। चलो फर्स्ट पुर्तगीज वायसराय के बारे में बताएंगे बच्चे जल्दी से, ठीक है, ठीक। तो देखते हैं केंद्रीय इस्पात मंत्री श्री ज्योतिरादित्य एम सिंधिया किस शहर में 19 अप्रैल को इंडिया स्टील 2023 का उद्घाटन करेंगे? पहले तो यहाँ स्टार लगा लो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बहुत, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए, तो मुझे किसी ने भी नहीं बताया जो मैंने क्वेश्चन पूछा था, ध्यान रखेंगे फ्रांसिस डी अल्मीडा, ठीक है, फ्रांसिस डी अल्मीडा जो है पहला वॉयसराय था पुर्तगाली, ठीक, जो भारत में आया था, फ्रांसिस डी अल्मीडा। ओके, चलिए, बिल्कुल यहाँ पे सी आंसर आ रहा है तो बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत है, है ना, बिल्कुल गलत है। सुमेर आपका गलत है, आशीष आपका भी गलत है। चलो आंसर करेंगे सही, तो भाई क्या होगा? मुंबई, है ना, आंसर क्या होगा? मुंबई। तो स्टील यहाँ पे बस ये याद रखना है, जो इंडिया स्टील 2023 है ना, ये कहाँ पर हुआ है? तो ये हुआ है कहाँ पर? मुंबई में, मुंबई महाराष्ट्र, है ना, मुंबई में हुआ है। केंद्रीय इस्पात मंत्री श्री ज्योतिरादित्य सिंधिया इस शहर में, ठीक है, तो भाई किसमें? मुंबई शहर में इन्होंने दे जो है इंडिया स्टील 2023 का उद्घाटन किया है। ये इंपॉर्टेंट है, पूछ लिया जाएगा कि इंडिया स्टील 2023 का उद्घाटन कहाँ हुआ है, तो मुंबई में, ठीक, ये चीज़ याद रखनी है। अब बात करते हैं गाइस स्टील की, ठीक है, हम बात करते हैं कि स्टील उत्पादन में, है ना, स्टील उत्पादन में नंबर वन कौन है?
स्टील उत्पादन में भारतीय अगर राज्य की करें बात कि कोई भारतीय राज्य, ठीक है, राज्य कौन है नंबर वन पर स्टील उत्पादन में, तो भाई कौन है? ओडिशा। ओके, याद रखना है। अगर हम बात करते हैं देश की, विश्व की, विश्व में कौन सा देश स्टील उत्पादन में नंबर वन है? Savitri very good morning, Savitri very good morning. चलो okay, Poonam Kumari good morning. Jharkhand नहीं, आशीष अभी प्रेजेंट में उड़ीसा है my dear, है ना, प्रेजेंट में उड़ीसा है। चले तो देखेंगे अगर हम देश की बात करते हैं भाई, देश है ना, देश कौन है नंबर वन पर स्टील में, ध्यान रखेंगे चीन, है ना, चीन जो है नंबर वन पर है। फिर उसके बाद हमारा क्या है, हमारा प्यारा भारत, भारत हमारा क्या है नंबर सेकंड पर है स्टील उत्पादन में, ठीक है। जापान को पीछे छोड़ते हुए भारत सेकंड पर आ गया, ठीक है। तो ये चीज आपको स्टील के बारे में याद रखना है। चलो ओके, ठीक है, तो कुछ नहीं है यहाँ पे, ये एक प्रदर्शनी है इंडिया स्टील 2023, ये कहाँ पर, मुंबई में आयोजित हुई है। ये बस याद रखना है कि एक प्रदर्शनी है कहाँ पर आयोजित हुई है, बस इतना सा याद रख लो और कुछ मत याद रखो इसमें। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, फिफ्थ हमारा, ठीक है, फिफ्थ क्वेश्चन पे आते हैं भाई। फिफ्थ क्वेश्चन, अच्छा लाइक भी करते जाया करो, इतनी कंजूसी मत किया करो, एक प्यारा प्यारा सा लाइक कर दो, जिसने भी लाइक नहीं किया है एक प्यारा सा लाइक कर दो, है ना। चलो बिल्कुल चाइना नंबर वन पर है, एक प्यारा प्यारा स्वीट स्वीट सा लाइक कर दो और शेयर, है ना, आपके जो भी व्हाट्सअप टेलीग्राम हर जगह शेयर किया करो बच्चे, हर जगह शेयर किया करो, ठीक, थोड़ी वॉचिंग बढ़ाओ, है ना, चलो वॉचिंग बढ़ाओ, थोड़ी शेयर करा करो। कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के कृषि अनुसंधान और शिक्षा विभाग द्वारा कृषि मुख्य वैज्ञानिक की जी ट्वेंटी बैठक कहाँ आयोजित की गई, ठीक है। तो भैया कृषि से संबंधित जो वैज्ञानिक है, है ना, कृषि से संबंधित जो साइंटिस्ट है, उनकी यहाँ पे कह रहा है कि कृषि मुख्य वैज्ञानिकों की बैठक कहाँ आयोजित की गई, कौन सी बैठक, जी ट्वेंटी बैठक, ठीक है। जी ट्वेंटी बैठक आप सभी को पता है, जी ट्वेंटी आपकी कृषि मंत्रियों की बैठक होती है, कृषि वैज्ञानिकों की बैठक होती है, आरबीआई के जो गवर्नर है उनकी बैठक होती है, मिनिस्टर्स की अलग अलग बैठक होती है, तो बहुत सारी बैठक होती है। देखो जी ट्वेंटी बात करते हैं जी ट्वेंटी के बारे में, है ना। तो गाइस जी ट्वेंटी की अध्यक्षता, ठीक है, जी ट्वेंटी की जो अध्यक्षता है प्रेजेंट में कौन कर रहा है, तो हमारा प्यारा भारत कर रहा है, है ना। अध्यक्ष कौन है जी ट्वेंटी का प्रेजेंट में, तो भारत है, यानी 2023, है ना, 2023 में अध्यक्ष कौन है, भारत है। अगर हम यही बात करें गाइस, यही अध्यक्षता 2022 में किसके पास थी, क्योंकि थोड़ा आगे पीछे का भी पूछ लिया जाता है ना, किसके पास थी भाई, इंडोनेशिया। अच्छा अब एक क्वेश्चन आपसे पूछते हैं, ये बता दो कि 2024 में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कौन करेगा, है ना, ये मुझे आंसर कर दो, मैं मान जाऊंगी मेरी क्लास का चाणक्य था वो बच्चा, है ना, कौन करेगा, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान देंगे गाइस, इंडोनेशिया ने भारत को अध्यक्षता सौंपी, तो एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि किस कंट्री ने भारत को जी ट्वेंटी की अध्यक्षता सौंपी, तो इंडोनेशिया ने, ठीक है। कब सौंपी, तो भैया ये डेट याद रखनी है, वन दिसंबर, है ना, एक दिसंबर, एक दिसंबर दो हजार बाईस को, ठीक है। ये क्या है, अध्यक्षता भारत को सौंपी किसने, इंडोनेशिया ने, ठीक है। सिंपल सी बात है, ये बहुत अच्छे से याद रखना है। इसी के साथ गाइस एक और अध्यक्षता सौंपी भारत को, एक और अध्यक्षता मिली भारत को एससीओ की, ठीक है, शंघाई सहयोग संगठन, ठीक है, शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की अध्यक्षता भी भारत को सौंपी गई। ओके, ठीक है, आंसर आ रहा है यहाँ पे हैदराबाद बच्चा कर रहा है तो बिल्कुल गलत है, हैदराबाद नहीं होगा। आंसर भी बताते हैं आंसर क्या होगा, ठीक। देखो आंसर है वाराणसी, आंसर याद रखेंगे यहाँ पे वाराणसी में ये हो रही है बैठक, ठीक है, तो याद रखना है। अब यहाँ पे याद रखना है कि ये जी ट्वेंटी की बैठक है ना, ये देखो साठ से, साठ से ज्यादा, साठ से ज्यादा शहरों में होगी, भारत के साठ से ज्यादा शहरों में होगी, और इन साठ शहरों में भी दो सौ, दो सौ से अधिक स्थानों पर होगी, ठीक है, टू हंड्रेड से ज्यादा अधिक स्थानों पर होगी ये बैठक, ध्यान रखेंगे। जी ट्वेंटी बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, जी ट्वेंटी बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन खूब बनते हैं, तो वाराणसी आंसर होगा। चलिए जी ट्वेंटी से जुड़ा यह सौवां आयोजन है, ठीक है, और ये अभी दो सौ से ज़्यादा जगहों पे दो सौ से ज़्यादा बैठकें होंगी जी ट्वेंटी की, ठीक, ये चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है। कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के कृषि अनुसंधान और शिक्षा विभाग द्वारा, है ना, मतलब इतना वाराणसी में कृषि मुख्य वैज्ञानिकों की जो है जी ट्वेंटी बैठक हुई है। अब यहाँ पे क्योंकि ये भारत में हो रहा है, अगर ये किसी अदर कंट्री में होता तो बस आपको इतना याद रखना था कि किस कंट्री में जी ट्वेंटी हुए, लेकिन ये भारत में हो रहा है तो यहाँ पे याद रखना है कि कृषि मंत्रियों की कहाँ हुई है, विदेश मंत्रियों की कहाँ हुई है, आरबीआई गवर्नर कहाँ हुई है, सेंट्रल बैंक, ये सब चीज़ें अब यहाँ पे थोड़ा अलग अलग आपको याद रखना है, ठीक है। अच्छा ठीक है, तो वैसे इसमें इतना याद रखो और कुछ मत याद रखो, ज़्यादा अगर याद करवाओगे ना कंफ्यूज हो जाओगे, है ना, ज़्यादा याद करवाएंगे कंफ्यूज। चलो अगला क्वेश्चन आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करो भाई अगले का। चलो ओके, अगले क्वेश्चन का आंसर करो। नेक्स्ट है हमारा डैश में डीआरडीओ उद्योग अकादमी उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन किया गया, है ना। तो भाई कहाँ पर पूछा जा रहा है कि इनमें से कुछ आईआईटीज दे रखी हैं आपकी, चार आईआईटीज है ना, इसमें से किस आईआईटी में, क्या आईआईटी कानपुर है, आईआईटी हैदराबाद है, आईआईटी दिल्ली है या आईआईटी बॉम्बे है, है ना। इनमें से किस आईआईटी में डीआरडीओ उद्योग अकादमी उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन किया गया। चलो क्लास करो। ओके ओके बी, मंटू कुमार कह रहे हैं बी। चलिए और भी आंसर करो भाई। सोनल कह रहे हैं डी, है ना, सोनल पांडे डी कह रहे हैं। ओके ओके चलो आशीष रंजन कह रहे हैं डी, सुमेर स्टडी कह रहे हैं बी। चलिए देखते हैं भाई किसका आंसर सही है, है ना। अच्छा पहले सबसे पहले तो यहाँ पे क्या याद रखेंगे आप डीआरडीओ के बारे में। डीआरडीओ की जो स्थापना कब होती है, है ना। डीआरडीओ की हम बात करें बच्चे स्थापना, आप अपना आंसर क्लियर कर लो, बी है, सी है, डी है, ए है, क्या है, है ना। अगर मैं आपकी नॉलेज के लिए बताऊं तो डी तो बिल्कुल गलत है, जो डी कर रहे हैं एकदम गलत है, ठीक है। अब आंसर करो तो भाई इसकी स्थापना कब होती है बच्चे, ये होती है 1958 में। 1958 में इसकी स्थापना होती है किसकी, डीआरडीओ की, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखनी है, 1958 में इसकी स्थापना होती है। और हम बात करते हैं भाई इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, डीआरडीओ का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो ये कोई मुझे बता सकता है कि इसका हेडक्वार्टर, तो भाई हेडक्वार्टर कहाँ है, तो ये है न्यू दिल्ली में, है ना, ठीक है। हेडक्वार्टर कहाँ है, न्यू दिल्ली में है डीआरडीओ का। डीआरडीओ का काम तो आपको पता ही है क्या काम है, है ना। जो भी क्या बोलते हैं आपके वेपन्स वगैरह बनते हैं, कुछ भी रक, रक्षा से संबंधित, सुरक्षा से संबंधित कुछ भी वेपन्स वगैरह, मिसाइल्स वगैरह, बहुत सारी चीज़ें बनाता है ये, गन वगैरह, ये सब चीज़ें ज़्यादा बनाता है डीआरडीओ, है ना। चलो ओके, तो आंसर क्या होगा भाई यहाँ पे होगा आईआईटी हैदराबाद ऑप्शन बी, है ना। जो डी कर रहे थे करेक्ट कर लेंगे, आंसर होगा हैदराबाद ऑप्शन बी। ओके बिल्कुल <clears throat> बिल्कुल भाई, हाँ बिल्कुल सही है, हैदराबाद ही होगा। मंटू बिल्कुल सही है यहाँ पे 1958 बिल्कुल सही है, है ना। तो डीआरडीओ के बारे में याद रखना है, यह डीआरडीओ उद्योग अकादमी उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन हुआ है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको हल्के में मत ले लेना, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं यहाँ स्टार लगा दे रही हूँ, मेरी फिर बाद में मुझे मत बोलना कि मैडम आपने बताया नहीं, ठीक है। तो उद्योग अकादमी उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन कहाँ होता है गाइस, आईआईटी जो है हैदराबाद में होता है, ठीक है। ये चीज़ आपको याद रखनी है। चलो हाँ, हैदराबाद में किया गया इसका जो है, ठीक है। यह देश में इस तरह की सबसे बड़ी सुविधा है, ठीक है, कुछ नहीं है। चलो अब देखते हैं डीआरडीओ अध्यक्ष, और याद रख लेंगे इस कई बार अध्यक्ष से क्वेश्चन बनते हैं, तो डॉक्टर समीर वी कामत, है ना, ठीक है। डीआरडीओ क्या है, ये अध्यक्ष हैं, ने तेलंगाना के संगारेड्डी में आईआईटी हैदराबाद के परिसर में सुविधा का उद्घाटन किया है ना। सभी को पता है हैदराबाद तेलंगाना की कैपिटल है, है ना। और तेलंगाना की स्थापना कब होती है ये भी याद रख लेंगे भाई 2014 में, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आप लोग चीज़ें चीज़ें एक दूसरे से क्या है कनेक्ट करेंगे, एक दूसरे से रिलेट करेंगे, तभी चीज़ें याद होती हैं। चलो ओके, लाइक शेयर करते जाएंगे, सभी लाइक शेयर करते जाएंगे भाई। जो भी मिसाइल और टैंक गन मैन्युफैक्चर होता है तब चेकआउट होता है, बिल्कुल डीआरडीओ काम ही यही है भाई। जो भी आपके जो रक्षा वेपन्स वगैरह बनते हैं ये भी बनाता है, गन हो गई, तोप हो गई, ये सब बनाता है डीआरडीओ, है ना, ठीक है। छोटी छोटी मिसाइल्स वगैरह ये सब डीआरडीओ बनाता है। चलो बिल्कुल, हाँ 2 अक्टूबर। चलो नवीनतम सरकारी आंकड़े के मुताबिक अप्रैल 2023 में ऑस्ट्रेलिया का सबसे अधिक आबादी वाला शहर कौन सा बन गया है? भाई यहाँ बात हो रही है ऑस्ट्रेलिया की, है ना। ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया का सबसे अधिक आबादी वाला शहर कौन सा बन गया है?
अब थोड़ी सी ऑस्ट्रेलिया के बारे में बात कर लेते हैं, तुम थोड़ा आंसर करना, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया के बारे में हम देखें तो भाई ऑस्ट्रेलिया क्या है, आप सभी को पता है, ये एक महाद्वीप है, यानी सबसे छोटा महाद्वीप है ना, छोटा महाद्वीप, सबसे छोटा महाद्वीप है भाई ऑस्ट्रेलिया, ये सभी को पता होगा। ऑस्ट्रेलिया की बात करें कि समुद्र में है कि सागर में है, तो ये पैसिफिक सी में है, यानी प्रशांत महासागर में है, ठीक है, प्रशांत महासागर में है, ये भी याद रखना है। ऑस्ट्रेलिया के बारे में अगर हम बात करें तो गाइस बॉक्साइट, ठीक है, बॉक्साइट उत्पादन, बॉक्साइट उत्पादन में नंबर वन है, ठीक है, बॉक्साइट उत्पादन में क्या है बच्चा पार्टी, यहाँ पे नंबर वन है, ये चीज आपको याद रखनी है। गाइस ऑस्ट्रेलिया में एक शहर से क्वेश्चन बनता है, एक शहर है पर्थ, है ना, एक शहर है ऑस्ट्रेलिया में पर्थ। पूछा जाता है कि ऑस्ट्रेलिया में गोल्ड जो सोना है वो कहाँ से सबसे ज्यादा उत्पादित होता है, तो गाइस गोल्ड है ना, गोल्ड कहाँ से होता है भाई, सोना, तो ये पर्थ, पर्थ नाम का एक शहर है ऑस्ट्रेलिया में, तो गोल्ड माइंस है यहाँ पे, ठीक है, याद रखना है, ऑस्ट्रेलिया के वेस्ट में है ये, ठीक है, यानी पश्चिम में है, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। अब गाइस ऑस्ट्रेलिया में दो नदियां हैं जिनसे क्वेश्चन बनते हैं, पूछ लिया जाता है कि एक मर्रे, ठीक है, एक तो है मर्रे, मर्रे और दूसरी है डार्लिंग, ठीक है, डार्लिंग, ये नदियां कहाँ पर है, तो मर्रे डार्लिंग नदियां कहाँ पर है भाई, तो ये वो वाली डार्लिंग और मर्रे नदियां हैं कहाँ पर, ऑस्ट्रेलिया में, ठीक, तो याद रखना है। ओके, बिल्कुल स्मॉलेस्ट कॉन्टिनेंट है, है ना ऑस्ट्रेलिया, बिल्कुल सही है। यहाँ पे मेरी क्लास कर रही है डी आंसर, है ना। चलो देखते हैं, मंटू डी, आशीष डी, सावित्री, सुमेर सभी डी कर रहे हैं, तो भाई वेरी गुड, मेलबोर्न, ठीक है, मेलबोर्न। तो क्या होगा, किस शहर में, मेलबोर्न में, है ना, सब ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि नवीनतम सरकारी आंकड़ों के मुताबिक, है ना, ऑस्ट्रेलिया का सबसे अधिक आबादी वाला शहर, सबसे अधिक पॉपुलेशन वाला शहर कौन सा बन गया है भाई, मेलबोर्न बन गया है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, ठीक। अब ऑस्ट्रेलिया में एक डेजर्ट है, एक मरुस्थल है, ठीक है, एक मरुस्थल है, क्या नाम है, विक्टोरिया, ठीक है, विक्टोरिया डेजर्ट या विक्टोरिया मरुस्थल कहाँ पर है भाई, ऑस्ट्रेलिया में। ऑस्ट्रेलिया को प्यासी भूमि का देश, प्यासी भूमि, प्यासी भूमि का देश भी कहा जाता है, याद रखेंगे, प्यासी भूमि का देश या सूखी भूमि का देश, सूखी भूमि, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना है, यहाँ से बहुत क्वेश्चन बने हैं कई बार कि सूखी भूमि, है ना, या प्यासी भूमि का देश किसको कहा जाता है, तो ऑस्ट्रेलिया को कहा जाता है। ये चीज़ें ऑस्ट्रेलिया के बारे में याद रखनी है। और ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया जो है बॉक्साइट उत्पादन में नंबर वन है, ये तो बहुत ही अच्छे से याद रखना है, ये तो बार बार पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। चलो, पहली बार सिडनी को पीछे छोड़ते हुए जो ऑस्ट्रेलिया का सबसे अधिक पॉपुलेशन वाला शहर कौन बन गया है, मेलबोर्न बन गया है। बस इतना सा याद रख लो, आगे चलते हैं, और इसमें कुछ भी नहीं याद रखना है मेरी क्लास को। चलो, हाँ बिल्कुल सही है, विक्टोरिया डेजर्ट, बिल्कुल हाँ ऑस्ट्रेलिया में है मर, मारले नहीं, मर्रे और डार्लिंग। अगर हिंदी पढ़ोगे ना तो वो मर्रे और डार्लिंग मिलेगा, है ना। चलो तो डार्लिंग वही वाली डार्लिंग आपकी है ना। चलो <laughs> देखते हैं यहाँ पे आठवां क्वेश्चन है भाई, नारायणन प्रसाद किस पड़ोसी देश के विदेश मंत्री बने? तो भैया नारायण प्रसाद जो है फॉरेन मिनिस्टर बने हैं। हमारी कौन सी ऐसी जो है नेबर कंट्री है, है ना, कौन सा ऐसा पड़ोसी पड़ोसी देश है जिसके जो है मिनिस्टर बने हैं, ठीक है, नारायण प्रसाद। जल्दी से आंसर करेंगे भाई, बहुत जल्दी से, जब तक मैं आपको कैपिटल बता दे रही हूँ। चले, श्रीलंका की कैपिटल क्या है भाई? कोलंबो, ठीक है, कोलंबो थी, है ना, कोलंबो क्या है, पुरानी थी, लेकिन अभी प्रेजेंट में क्या है, श्री जयवर्धने पुरे कोट्टे, श्री जयवर्धने, श्री जयवर्धने पुरे कोट्टे, ठीक है, तो श्री जयवर्धने पुरे कोट्टे जो है अभी प्रेजेंट में कैपिटल है श्रीलंका की। नेपाल की है काठमांडू, काठमांडू नेपाल की, ठीक है। भूटान की है थिम्फू, ओके, बांग्लादेश की है ढाका, ओके। तो ये चीज़ आपको कैपिटल्स के बारे में आपको याद रखना है। चलिए ओके, आंसर आ रहा है सी, है ना, सोनल पांडे कह रहे हैं सी होगा, वन टू कह रहे हैं सी। चलिए चलो, वहां उपज नहीं होता क्या? आशीष कह रहे हैं कहाँ पे उपज नहीं होती? अच्छा ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया में बहुत कम फसलें होती क्योंकि पूरा ऑस्ट्रेलिया जो है ना डेजर्ट है एक तरीके का, पूरा का पूरा ऑस्ट्रेलिया क्या है गाइस, रेगिस्तान है, है ना। अच्छा ऑस्ट्रेलिया के बारे में एक और चीज़ बताएं, ग्रेट बैरियर रीफ, आपकी जो जो विशाल मूंगा दीवार है, विशाल जो कोरल रीफ है, वो कहाँ पर है? वो भी ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है? कैनबरा है, ठीक है, तो कैपिटल भी याद रखेंगे कैनबरा, ठीक, बिल्कुल। तो देखते हैं मेरी क्लास यहाँ पे सी कर रही है जो एकदम गलत है भाई, क्या बात है, पूरी क्लास गलत करके आई है, पूरी क्लास गलत, पूरी क्लास गलत, है ना। चलो क्या होगा, नेपाल होगा, तो नेपाल के बने हैं। यहाँ क्या कॉपी पेस्ट चल रहा था क्या भाई, है कॉपी पेस्ट चल रहा था, भूटान भूटान भूटान, पूरी क्लास भूटान कर रही थी, एक भी बच्चा मेरी उम्मीदों पर खरा नहीं उतरा यहाँ पे, है ना। चलो देखते हैं गाइस नेपाल के बने हैं। अब बात कर ले रहे हैं भाई नेपाल के बारे में, तो भारत और नेपाल है ना, भारत प्लस नेपाल, भारत प्लस नेपाल के बीच में भाई एक सैन्य अभ्यास चलाया जा रहा है, कौन सा? सूर्य किरण, है ना, सूर्य किरण, किरण, तो ये एक सैन्य अभ्यास है सूर्य किरण सैन्य अभ्यास भारत और नेपाल के बीच में। गाइस कुछ जल विद्युत परियोजनाएं हैं भारत और नेपाल के बीच, कुछ जल विद्युत परियोजना, जल विद्युत परियोजना किस नाम से है? तो गाइस किस नाम से है? अरुण नाम से, ठीक है, अरुण मिल जाएगा आपको, या फिर मिल जाएगा लोअर अरुण, या फिर मिल जाएगा लोअर, लोअर अरुण, ठीक है, अरुण परियोजना या लोअर अरुण परियोजना, ये क्या है? जल विद्युत परियोजना है, याद रखेंगे। भारत और नेपाल के बीच में कितनी है अब तक? चार, है ना, अब तक जो है चार जो है परियोजनाएं यहाँ पे शुरू हो चुकी है, ठीक है, ये चीज आपको याद रखना है, ठीक, बिल्कुल। ओके, लाइक शेयर करते जाएंगे भाई शासन को, लाइक शेयर। भूटान और भारत के बीच में कौन कौन सी है भाई, ध्यान रखेंगे, भारत, भारत और भूटान के बीच में कौन सी है? एक तो मांगदेचू, ठीक है, मांगदेछू जल विद्युत परियोजना भारत के सहयोग से भूटान में लगाई गई है, इसको याद रखेंगे। बांग्लादेश की मैंने आपको कल ही बताया था मैत्री, है ना, Maitri thermal power project, Maitri है ना, मैत्री परियोजना या मैत्री एक्सप्रेस या मिताली एक्सप्रेस, ये सब भारत के सहयोग से भारत बांग्लादेश में एक्सप्रेस चलती हैं। मैत्री थर्मल पावर प्रोजेक्ट भारत के सहयोग से बांग्लादेश में लगाया गया है। मैत्री पाइपलाइन परियोजना भारत के सहयोग से बांग्लादेश में लगाई गई है ना, तो ये याद रखना है, ठीक है। चलिए ओके, तो भाई यहाँ पे देखते हैं नेपाली कांग्रेस के नेता नारायण प्रसाद सऊद ने नेपाल के नए विदेश मंत्री के रूप में शपथ ली है, ठीक है, तो यह याद रखना है। राष्ट्रपति रामचंद्र पौड-, पौडेल, ठीक है, तो यहाँ पे याद रखेंगे बस राष्ट्रपति कौन है नेपाल के, रामचंद्र पौडेल है, और ये क्या है, भारत की नेवर, नेवर कंट्री है, ठीक है। चले अच्छा एक क्वेश्चन पूछूं, बिल्कुल मिताली पाइपलाइन है ना, मैत्री पाइपलाइन बहुत सारी हैं, बहुत सारी मिताली मैत्री के नाम से बहुत है। एक क्वेश्चन पूछते हैं, ये मुझे बताओ कि जो नेपाल है, नेपाल से कौन-कौन से भारतीय राज्य और कितने भारतीय राज्य सीमा टच करते हैं, बॉर्डर शेयर करते हैं, है ना। बहुत देर हो गई एक भी क्वेश्चन का आंसर नहीं कर रहे हो आप लोग, इसका आंसर सारे स्टूडेंट करेंगे। कौन-कौन से भारतीय राज्य नेपाल से बॉर्डर शेयर करते हैं, जल्दी से बताओ, जल्दी आंसर करो, है ना। इसका आंसर तो ठीक है लेकिन जल्दी आंसर करो। चलो, कौन सी भारतीय टायर निर्माता, क्या टायर निर्माता कंपनी दुनिया की दूसरी सबसे मजबूत टायर ब्रांड बन गई है, है ना, तो ये बताना है। चलो आंसर आने लगा था स्टूडेंट्स का, है ना, आंसर आने लगा था। चलो M R F, M R F, M R F, very good, क्या बात है, वेरी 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 गुड भाई, क्या होगा, बिल्कुल देखो यहाँ पे मुझे बताया राम का आंसर आया है, हम्म, सोनल भी कह रहे हैं पाँच, है ना, मतलब पाँच राज्य लगते हैं, very good Sonal. UK, UP, Sikkim, है ना, यूके, यूपी, बिहार, तीनों तो इधर से ले लो, उत्तराखंड, यूपी, बिहार, फिर इधर आएंगे पश्चिम बंगाल चार और सिक्किम पाँच, है ना, पांच भारतीय राज्य लगते हैं। वेरी गुड वेरी गुड भाई, गुड वेरी गुड, चलो बिल्कुल सही है ना। तो कितने लगते हैं, पांच लगते हैं। तो भाई ये क्या होगा, एमआरएफ जो है सबसे बड़ी टायर जो निर्माता कंपनी, मतलब सबसे मूल्यवान, दूसरे नंबर की सबसे मूल्यवान ब्रांड बनकर उभरी है, आपको याद रखना है, ठीक है। और इसके बारे में ऐसा कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, चलते हैं आगे, ठीक, बस उसको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा टेंथ क्वेश्चन, ठीक है, तेलंगाना के किस मंत्री ने जवाहर नगर मंडप, ठीक है, जवाहर नगर मंड, जवाहर नगर डंप यार्ड, मंडप नहीं है, डंप यार्ड में प्रतिदिन दो हज़ार किलो लीटर क्षमता वाले लीचेट ट्रीटमेंट प्लांट, ठीक है, लीचेट ट्रीटमेंट प्लांट का उद्घाटन किया। तो गाइस कुछ नहीं है, ये एक प्लांट है, है ना, लीचेट ट्रीटमेंट मतलब पानी को शुद्ध करता है, जो लीच होती है ना पानी में, तो लीच को क्या है उससे शुद्ध करता है, यानी लीचेट ट्रीटमेंट प्लांट है ये। जैसे पानी आपने देखा होगा कहीं भी भर जाता है गड्ढे वड्ढों में, उस पर क्या लीच वगैरह पैदा हो जाती है, है ना। तो गाइस उसको क्या है, कीटाणु रहित, जीवाणु रहित, छोटे छोटे बैक्टीरियाज रहित, है ना, और लीच रहित करता है। तो दो हज़ार किलोमीटर, है ना, 2000 किलो लीटर। ध्यान रखेंगे, तेलंगाना के किस मंत्री ने जवाहर नगर डंप यार्ड में प्रतिदिन 2000 किलोलीटर क्षमता वाली लीचेट ट्रीटमेंट प्लांट का उद्घाटन किया? चले जल्दी से बताएंगे। Okay, B C Sumer study कह रहे हैं, सी दीपक कह रहे हैं बी। भाई आंसर करो जल्दी से, पता नहीं चल रहा पिछले क्वेश्चन का था कि इसी का, ठीक है। तो मैं तो यहाँ पे देखो आंसर क्या होगा, डी होगा, श्री के टी राम राव ने, ठीक है। तो तेलंगाना के मंत्री हैं श्री के टी राम राव, इन्होंने किया है, ठीक है। याद रखेंगे तेलंगाना के बारे में मैंने अभी बताया ही था भाई, इसकी स्थापना 2014 में होती है। कैपिटल क्या है, हैदराबाद, ठीक है। कैपिटल क्या है भाई, हैदराबाद है। हैदराबाद एक क्वेश्चन बनता है किस नदी के तट पर है, तो किसके, मूसी नदी है ना, मूसी नदी के तट पर है हैदराबाद। तो ये भी चीज़ आपको बहुत अच्छे से याद रखना है, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे, ठीक है। तेलंगाना नगर प्रशासन और शहरी विकास मंत्री के टी रामाराव ने जवाहर नगर डंप यार्ड में, डंप यानी आप सभी को पता है डंप करना, कहीं पर जैसे हम कूड़ा वगैरह फेंकते हैं तो कूड़ा डंप कर देते हैं ना, तो डंप मतलब किसी चीज़ को वहाँ पर डालना, डुबोना, ठीक है। चलो यार्ड में 2000 किलोलीटर प्रतिदिन क्षमता वाले लीचेट ट्रीटमेंट प्लांट का उद्घाटन किया। अब देखो यहाँ पे आपसे क्वेश्चन सीधा सीधा ऐसे पूछा जाएगा कि हाल ही में कहाँ पर लीचेट ट्रीटमेंट प्लांट का उद्घाटन किया गया है, सीधा सीधा क्वेश्चन ऐसे बनेगा, है ना। तो याद रखेंगे तेलंगाना में किया गया है, ठीक है, तेलंगाना में किया गया है, ये चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है, ठीक है। जल को प्रदूषित होने से बचाया जाएगा इसमें, और इसमें कुछ भी नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। चलो मैं आपको बता ही चुकी हूँ, यहाँ पे 2000 लीटर जो है पानी को जो है शुद्ध किया जाएगा। चले ओके, आंसर करेंगे, अगला क्वेश्चन का आंसर करेंगे 17 अप्रैल 2023 को। भाई देखो जिसने भी क्लास को लाइक नहीं किया एक प्यारा प्यारा सा लाइक कर दो, है ना। जिसने भी क्लास को लाइक नहीं किया है एक स्वीट स्वीट सा लाइक कर दो भाई, अपनी तरह प्यारा प्यारा सा, है ना। और क्लास में जल्दी आया करो सुबह 7 बजे। मैं फिर से अनाउंस कर रही हूँ, मेरी क्लास डेली होती है भाई सेवन या मेरी क्लास रोज सुबह होती है 7 बजे, तो आप लोग 7 बजे आ जाया करो, ठीक। चलो 17 अप्रैल 2023 को संपीड़ित बायोगैस पर वैश्विक सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ, ठीक है। तो भाई यहाँ पे संपीड़ित, संपीड़ित जो बायोगैस है उस पर वैश्विक सम्मेलन कहाँ पर आयोजित हुआ है, ये क्लास आंसर करेगी, ठीक है। तो ये मेरे को बताना है जो कॉन्फ्रेंस हुई है, conference on compressed biogas on 17 april 2023, है ना, कहाँ पर ये जो है आयोजित हुआ है। चलो ओके, चलिए देखते हैं। न्यू दिल्ली, राम कह रहे हैं न्यू दिल्ली, मंटू कह रहे हैं डी, दीपक कह रहे हैं डी, सोनल पांडे कह रहे हैं ए, सुमेर कह रहे हैं दिल्ली। चलिए सबका आंसर अलग रहता है, लेकिन बिल्कुल सही है जो ए कर रहे हैं, न्यू दिल्ली कर रहे हैं, वेरी गुड, है ना। कहाँ हुआ है, नई दिल्ली में हुआ है, ठीक है। तो याद रखेंगे संपीड़ित बायोगैस पर वैश्विक सम्मेलन कहाँ पर हुआ है, न्यू दिल्ली में हुआ है, ये चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है। कॉम्प्रेस्ड बायोगैस, ठीक है, कॉन्फ्रेंस।
ओके, चलिए, संपीड़ित का आपको पता ही है कि मतलब जो गैस है, बायो गैस है, है ना, संपीड़ित का मतलब पता ही है भाई, उसको बहुत ही लो टेम्परेचर पर, है ना, बहुत ही लो टेम्परेचर पे उसको एकदम से क्या बोलते हैं, लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया जाता है। आपने देखा होगा जो हमारा सिलेंडर होता है, बहुत ही लो एलपीजी सिलेंडर, बहुत ही लो उस पर क्या बोलते हैं, हाँ, क्या बोलते हैं, लो टेम्परेचर पर उस पर, है ना, बहुत ही ज़्यादा प्रेशर बना के उसको सिलेंडर्स में भरा जाता है। ये तो आपने पढ़ा ही होगा, ठीक है। चले, तो कहाँ हुआ है ये सम्मेलन? हुआ है भाई नई दिल्ली में, है ना, ये याद रखना। चले बिल्कुल ए होगा। चले अगला क्वेश्चन का आंसर करेगी क्लास यहाँ पे, इनमें से किस जोड़ी ने मोंटे कार्लो मास्टर्स, <clears throat> ठीक है, मोंटे कार्लो मास्टर्स 2023 में एक टीम के रूप में अपना पहला मास्टर्स, है ना, 1000 युगल खिताब जीता, ठीक है। तो ये पूछा जा रहा है कि किस जोड़ी ने, किस पेयर ने मोंटे कार्लो मास्टर 2023 में एक टीम के रूप में, है ना, एक टीम के रूप में अपना पहला जो है यहाँ पे खिताब जीता है, पुरस्कार जीता है, मास्टर्स थाउजेंड युगल खिताब, ठीक है, मास्टर वन थाउजेंड युगल जो खिताब है वो जीता है। चलो ये बताना है किस जोड़ी ने, बिल्कुल एलपीजी है ना, लिक्विड पेट्रोलियम। चलो आंसर करेंगे जल्दी से भाई, आंसर करो। तो भाई किसने जीता है ये, किसने? तो इवान डोगे, ठीक है, इवान डोडिक और ऑस्टिन क्राजिसेक, ठीक है, इन दोनों ने, इन दोनों की जोड़ी ने एक पुरस्कार जीता है मास्टर वन थाउजेंड युगल खिताब, है ना। तो यहाँ पे याद रखना है, पूरे क्वेश्चन को भूल जाओ, पूरे क्वेश्चन को बस यहाँ पे याद रखो कि मास्टर्स वन थाउजेंड युगल खिताब खिताब किसने जीता है, तो इन दो व्यक्तियों ने जीता है, ये पूछा जा सकता है, ठीक है। चलो इतना ही याद रखो और वो सारा का सारा भूल जाओ, ये युगल खिताब किसने जीता, बस ये याद रखो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई, थर्टीन क्वेश्चन, बिल्कुल बिल्कुल, चलो थर्टीन क्वेश्चन देखते हैं। ए कर रही थी क्लास, है ना, क्लास ने गलत किया पिछला आंसर। चलो तेरहवां क्वेश्चन है, किस देश ने अपने अंतिम तीन परमाणु संयंत्र, एक तो है इसार द्वितीय, इसार सेकंड, और एक है एम्सलैंड, और गाइस एक है नेकर वेस्ट इम टू, ठीक है, नेकर वेस्ट इम टू स्थायी रूप से बंद कर दिए हैं, ठीक है। तो भाई पूछा जा रहा है किस कंट्री ने, किस देश ने अपने तीन जो है परमाणु संयंत्र हाल ही में बंद कर दिए हैं, तीनों के नाम दे रखे हैं। चलो आंसर करो अब जल्दी से। राम कह रहे हैं बी होगा जर्मनी, सुमेर कह रहे हैं बी होगा, सावित्री बी, चलिए ओके जर्मनी, दीपक कह रहे हैं, दीपक कश्यप बी। चलो भाई देखते हैं क्या होगा, सोनल पांडे भी बी, सावित्री बी, हाँ पूरी क्लास बी भाई, वेरी गुड। मेरी इतनी मजाल नहीं है कि आप लोग बी आंसर करो और मैं गलत कर दूँ, है ना, एकदम सही है भाई, बी होगा answer, very good, very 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 good. चलो ओके, मनीष चौधरी भी बी कर रहे हैं, आशीष रंजन भी बी कर रहे हैं, धर्मवीर कुमार भी कर रहे हैं, क्या बात है। पहली बार जब से मैंने क्लास स्टार्ट की है ना, क्लास शुरू की है, पहली बार पूरी की पूरी क्लास का आंसर मुझे यहाँ पर एक जैसा दिख रहा है। भाई इसी तरीके से आंसर किया करो, है ना, सभी किया करो, है ना। चलो तो क्या होगा भाई, जर्मनी। गाइस ध्यान रखेंगे यहाँ पे जर्मनी के बारे में याद करें तो आपको याद होगा कि आपातकालीन शक्तियाँ, है ना, जो हमारे आपातकालीन शक्तियाँ हैं, इमरजेंसी है ना, कहाँ से ली गई है, जर्मनी के सिद्धांत से, संविधान से ली गई है ना, है ना। आपातकालीन जो शक्तियां हैं, शक्तियां कहाँ से ली गई है भाई, जर्मनी के संविधान से ली गई हैं। तो ये तो आपको याद ही होगा। जर्मनी की कैपिटल कोई बता दो, मान जाएंगे कि हाँ जर्मनी की कैपिटल आप लोगों को पता है। किसी को भी याद हो जर्मनी की कैपिटल बताओ जरा, है ना। चलो गाइस फ्रांस की कैपिटल की बात करें तो पेरिस, है ना। फ्रांस, फ्रांस की कैपिटल की बात करें पेरिस। पेरिस को किस नाम से जाना जाता है, ध्यान रखेंगे इसको, पेरिस को रोमांटिक सिटी, ठीक है, रोमांटिक सिटी के रूप में भी जाना जाता है। पूछ लिया जाए कभी एग्जाम में कि रोमांटिक सिटी किसको कहते हैं भाई, तो रोमांटिक सिटी किसको, फ्रांस को कहते हैं। रोमांटिक सिटी, फैशन का शहर, है ना, फैशन का शहर, <clears throat> fashion का शहर, ठीक है, फैशन का शहर किसको कहते हैं भाई, इसी को कहते हैं फैशन सिटी, रोमांटिक सिटी किसको, पेरिस को कहा जाता है, है ना। इजराइल की बात करें गाइस तो इजराइल की कैपिटल क्या है बच्चा पार्टी, जेरूसलम, ठीक है। इजराइल की कैपिटल क्या है, जेरूसलम। मेरी क्लास कर लोगे ना पूरे विश्व की कैपिटल तो आपको ऐसे ही याद हो जाएंगे, है ना, क्योंकि आपको पता है मैं कैपिटल नहीं छोड़ती किसी कंट्री की। पाकिस्तान की क्या है भाई, इस्लामाबाद, ठीक है, पाकिस्तान की क्या है, इस्लामाबाद कैपिटल है। जर्मनी की किसी ने बताई, जर्मनी की कैपिटल, जर्मनी की बर्लिन, वेरी गुड। क्या है जर्मनी कैपिटल, क्या है भाई, बर्लिन, वेरी गुड। चलो आंसर करते हो ना, बड़ा मजा आता है, बर्लिन, ठीक है, जर्मनी कैपिटल क्या है, बर्लिन है, वेरी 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 गुड। चलो <clears throat> सुमन कुमारी कह रही हैं मैम सीजीएल बैच की टाइमिंग क्या है। बिल्कुल सुमन, अभी जैसे मेरी क्लास नौ बजे, आठ बजे खत्म होगी, नौ बजे से स्टार्ट होगा, नौ से दस एक क्लास चलेगी, फिर दस से ग्यारह एक क्लास चलेगी, है ना, फिर आपकी जो है ग्यारह से बारह एक क्लास है, फिर दो बजे से स्टार्ट होगी, दो से तीन, तीन से चार, ऐसे आपका पूरे दिन में बैच रहेगा। तो अभी आप जुड़ जाएंगे नौ से दस, ठीक है, नौ से दस आपका सीजीएल की क्लास स्टार्ट होने वाली है, ठीक है, आप जुड़ जाएंगे। दो तीन दिन से मैं अनाउंसमेंट कर तो रही थी बच्चा, दो तीन दिन से कर रही थी, ठीक है। तो जर्मनी ने अपने अंतिम तीन परमाणु संयंत्रों को हाल ही में बंद कर दिया, बस इतना सा याद रखना, कुछ भी मत याद रखो, कुछ भी मत याद रखो, ठीक है। और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि परमाणु संयंत्रों को बंद करना, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है अपने आप में, तो याद रखेंगे जर्मनी ने बंद किया है, ठीक, ओके, बिल्कुल।
जीके जीएस एंड मैथ की टाइमिंग, ठीक है, मैं एक बार आपको टाइमिंग अनाउंस कर दे रही हूँ, ठीक है। आप लोग परेशान हो रहे हो क्योंकि मेरे पास आज मैंने यहाँ पे वो अनाउंसमेंट वाली पिक्चर नहीं लगवाई है, लेकिन मेरे पास वो पिक्चर है। एक मिनट देंगे बच्चे, जब तक आप क्वेश्चन का आंसर करेंगे, है ना। मैं आपको एक बार अनाउंस कर दे रही हूँ कितने कितने बजे क्लास होगी। देखो, व्यक्तिगत उपकरणों पर टिकटॉक, है ना, टिकटॉक पर प्रतिबंध लगाने वाला कानून पारित करने वाला पहला अमेरिकी राज्य कौन बन गया है ना। तो गाइस यहाँ पूछा जा रहा है कि जो व्यक्तिगत उपकरण है उन पर टिकटॉक पर प्रतिबंध लगाने वाला पहला जो है आ, अमेरिकी राज्य कौन बन गया है जिसने ऐसा प्रतिबंध लगाने वाला कानून पारित किया है, ठीक है। चलो टाइमिंग वगैरह अनाउंस कर दे रहे हैं भाई। देखो यहाँ पे मैथ की क्लास होगी आपकी सुबह नौ से दस, है ना, मैथ होगा नौ से दस, जी के जी एस होगी दस से ग्यारह, ठीक है। सुन लेंगे सी जी एल का जो बैच आपका स्टार्ट हो रहा है, S S C C G L, है ना, S S C C G L का जो आपका बैच स्टार्ट हो रहा है बच्चे यहाँ पे, तो इसकी टाइमिंग बता रहे हैं अभी नौ से दस चलेगी आपकी मैथ, ठीक है, नौ से दस चलेगी बच्चे मैथ, जी के जी एस चलेगी दस से ग्यारह, है ना। रीजनिंग फिर चलेगी शाम को चार से पाँच, रीजनिंग होगी चार से पाँच, पाँच से छः होगी इंग्लिश, और हाँ बारह से दो के बीच में होगा साइंस, ठीक है। तो याद रखेंगे नौ से दस, दस से ग्यारह कंटिन्यू दो बार चल रही है, फिर बारह से दो चलेगी क्लास साइंस की, ठीक है। फिर शाम को चार से पाँच होगा रीजनिंग और इंग्लिश होगी पाँच से छः, ठीक है। ये आपका सी जी एल का टाइमिंग है, तो इसको याद रखेंगे। चले ओके ओके, मेरी क्लास कह रही है डी बी, है ना, डी और बी आंसर में बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं, है ना, कंफ्यूज हो रहे हैं, तो यहाँ पे ए होगा, है ना। देखो पिछली क्लास में जितना मेजोरिटी के साथ आपने आंसर ठीक किया था, वहाँ उतनी ही मेजोरिटी के साथ यहाँ गलत कर दिया। चलो मोन्टाना होगा मैम, बिल्कुल मोन्टाना है, एकदम सही है सुमेर, एकदम सही है। यहाँ पे पूरी क्लास का गलत है, कितना मजा आता है। <laughs> यूँ कहोगे कि हाँ क्वेश्चन हमारा गलत हो रहा है, मैम को मजा आ रहा है, क्यों नहीं आएगा भाई, है ना। चलो तो भाई क्या होगा, मजा वजा कुछ नहीं आता है, करंट का क्वेश्चन है, हो जाता है, है ना, करंट का क्वेश्चन है। गुस्सा मुझे जब आता है स्टैटिक का गलत करते हैं आप लोग, है ना। चलो तो मोन्टाना क्या होगा, इस मोन्टाना शहर ने पहली बार जो है कानून पारित कर दिया है टिकटॉक पे बैन लगाने का, ठीक है, इतना सा आप याद रखेंगे। चले <clears throat> देखते हैं आगे, और इसके बारे में ऐसे आप पढ़ने के लिए तो कुछ भी नहीं है, है ना। चलो क्योंकि ये कोई भारतीय शहर तो है नहीं जो हम इसके बारे में पढ़ेंगे। अब आता है आपका favourite favourite portion static GK का, है ना। चलो ओके, अगर किसी का कोई क्वेश्चन भी हुआ करे ना, वो पुटअप कर लिया करो, किसी का क्वेश्चन हुआ करे भाई पुटअप कर लिया करो। <laughs> अब याद रहेगा मोन्टाना, बिल्कुल याद रहेगा भाई। चलो चलो तो लाइक शेयर करते जाएंगे, लाइक और शेयर। त्रिपुरा अधिवेशन संकट की समाप्ति के बाद कांग्रेस का अध्यक्ष किसे चुना गया था? तो गाइस जो त्रिपुरा अधिवेशन था, है ना, त्रिपुरा अधिवेशन संकट की समाप्ति के बाद जो कांग्रेस का अध्यक्ष पूछा जा रहा है किसको चुना गया था, तो भाई डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, है ना। त्रिपुरी, त्रिपुरा नहीं त्रिपुरी, त्रिपुरी संकट हुआ कब था? तो भाई ये सभी को पता है 1939 में, है ना। त्रिपुरी संकट कब? 1939 में होता है। अब देखो यहाँ पे थोड़ा सा बेस है, जो सुभाष चंद्र बोस है, है ना, सुभाष चंद्र बोस, है ना, सुभाष चंद्र बोस। ये क्या है गाइस, ये आप सभी को पता है सुभाष चंद्र बोस जो है बच्चा पार्टी, ये दो अधिवेशन की अध्यक्षता करते हैं। एक तो करते हैं, आ, क्या हो गया देखो, एक तो कहते हैं 1938, 1938 का अधिवेशन और एक कहते हैं 1939 का, है ना। तो ये क्या है, ये होता है हरिपुरा, है ना, इसको कहते हैं हरिपुरा अधिवेशन और इसको कहते हैं त्रिपुरी। त्रिपुरी कहाँ पर है भाई, एमपी में है, है ना, एमपी में है। और हरिपुरा कहाँ पर है, गुजरात, ये तो सभी को पता होगा, गुजरात में है। अब गाइस यहाँ पर जो है उनतालीस में जो जब त्रिपुरी अधिवेशन की अध्यक्षता करते हैं एस सी बोस, तो यहाँ पर गांधी जी उनसे रोस्ट हो जाते हैं, क्योंकि गांधी जी चाहते थे कि जो उनका प्रतिनिधि है, क्या नाम था, पट्टाभी सीतारमैया, है ना, वो यहाँ पे अध्यक्ष बने, लेकिन वो हार जाता है और यहाँ पर भारी मतों से जो है जीत जाते हैं एस सी बोस। गांधी जी रुष्ट हो जाते हैं, एस सी बोस देखते हैं कि गांधी जी यहाँ पे नाराज हैं, तो वो इस्तीफा दे देते हैं अपने पद से। अब यहाँ पे क्वेश्चन बनता है कि इस्तीफा देने के बाद कौन अध्यक्ष बना, तो बच्चे अक्सर यहाँ पे गलत करते हैं कि पट्टाभी सीतारामैया इनके विपक्ष में खड़े थे तो वही बने होंगे, नहीं, कौन बनते हैं, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी यहाँ पे अध्यक्षता करते हैं, ठीक है। ये चीज़ याद रखनी, ये थोड़ा सा वेस्ट था इसका, बिल्कुल वेरी गुड, बिल्कुल राम वेरी गुड। इसी तरीके से ना पूरी डिटेल में लिखा करो भाई, पूरी डिटेल में, उससे क्या है ना आपकी भी चीज़ें यहाँ पे सुधरेंगी। आपको लग रहा है कॉन्सेप्ट जो मैंने उस दिन बताया था याद नहीं किया है, याद रखना है भाई, चीज़ बहुत ईजी होती है, याद याद करके और यहाँ पे लिखो। चलो, महात्मा गांधी की मृत्यु पर किसने कहा था कि हमारे जीवन से प्रकाश चला गया, है ना, तो भाई किसने, जवाहरलाल नेहरू का ये कथन है और ये कथन से बहुत क्वेश्चन बने हैं जवाहरलाल नेहरू का कथन से, ठीक है। तो यहाँ पे सोच सोच के देखो आंसर किया करो, आपको खुद चीज़ें याद हो जाएंगी, सोच सोच के आंसर इसमें टाइप करो, चीज़ें याद हो गई। तो गाइस हमारे जीवन से प्रकाश चला गया, किसने कहा था, जवाहरलाल नेहरू का कथन था। अच्छा ध्यान रखिएगा कांग्रेस की स्थापना कब होती है, तो 1885 में होती है, ठीक है। ये चीज़ आपको याद रखनी, कहाँ पर, मुंबई, कहाँ पर होती है बच्चे पार्टी, मुंबई में होती है, ए ओ ह्यूम, ठीक है, ए ओ ह्यूम के द्वारा होती है, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी। चलो, किसने सुझाव दिया था कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर दिया जाए? तो भाई ये गांधी जी ने ही कहा था कि जब भारत को स्वतंत्रता मिल जाए तो उसके बाद क्या है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर दिया जाए, है ना, ये इनका सुझाव था, बिल्कुल सही है, है ना, ठीक है। लाइक शेयर करते जाएंगे क्लास को, एक प्यारा प्यारा लाइक और प्यारा प्यारा शेयर। देखते हैं फिनिक्स फर्म, फिनिक्स फर्म की स्थापना किसने की, तो ये महात्मा गांधी ने की। याद रखेंगे फिनिक्स जो फर्म थी उसकी स्थापना गांधी जी ने की थी, ये आपको याद रखनी। एक और थी गाइस टॉलस्टॉय फर्म, है ना, टॉलस्टॉय, टॉलस्टॉय फर्म, इसकी भी स्थापना किसने की थी भाई, गांधी जी ने की थी, याद रखेंगे। यहाँ पे याद रखना है कहाँ पे की थी इनकी, तो कहाँ की थी भाई, अफ्रीका में, ठीक है, स्थापना कहाँ की थी भाई? अफ्रीका में की थी, आपको पता ही होगा जब गांधी जी दक्षिण अफ्रीका गए थे, साउथ अफ्रीका, तो वहीं पर इनकी स्थापना की थी। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। चलो, मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस, है ना, मुक्ति दिवस कब मनाया? तो भाई 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस को जो है मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस मनाया, ये याद रखना है। मुस्लिम लीग की स्थापना भाई 1906 में होती है, ये याद रखना है। कहाँ पर? ढाका, है ना, कहाँ पर होती है? ढाका बांग्लादेश में होती है। तो ये भी याद रखना है, मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 ढाका बांग्लादेश। चले देखते हैं आगे, आगे देखते हैं भाई, भारतीय मुसलमानों के लिए पृथक राज्य हेतु पाकिस्तान शब्द, यहाँ शब्द की बात कर रही हूँ मैं, पाकिस्तान शब्द, ठीक है, पाकिस्तान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? किसने? चौधरी रहमत अली ने, ठीक है, चौधरी रहमत अली ने कहा था, एक स्टूडेंट था ये, इसने कहा था कि भाई जो है पाकिस्तान, पाकिस्तान एक होना चाहिए मुसलमानों के लिए, एक पाकिस्तान अलग राज्य होना चाहिए, ठीक है, मतलब शब्द इन्होंने दिया था, लेकिन पाकिस्तान नाम का अलग देश, अलग देश की बात करें कि अलग राज्य पाकिस्तान नाम का मिले, तो वो किसने मांग की थी, है ना, पहली बार पाकिस्तान की मांग किसने की थी? तो भाई जिन्ना ने, जिन्ना ने की थी। कब? लाहौर, ठीक है, लाहौर अधिवेशन, ठीक है, लाहौर अधिवेशन जो कि कब हुआ था? 1940, ठीक है, 1940 के लाहौर अधिवेशन में की थी, ठीक है। ये चीज़ बहुत अच्छे से याद रखनी है। पहली बार पाकिस्तान की मांग किसने की थी? मोहम्मद अली जिन्ना, जिन्ना ने 1940 के लाहौर अधिवेशन में। लेकिन पाकिस्तान शब्द अगर पूछे शब्द किसने गढ़ा था, शब्द किसने दिया, तो चौधरी रहमत अली एक स्टूडेंट थे इसने, ठीक है। दोनों क्वेश्चन अपने आप में अलग हैं, याद रखने हैं, ठीक है। चलो दोनों क्वेश्चन अपने आप में अलग हैं डियर्स, याद रखने हैं। 1946 ईस्वी में बनी अंतरिम सरकार, है ना, एंट्रिम जो गवर्नमेंट है, मैं राजेंद्र प्रसाद के पास कौन सा विभाग था? तो भाई खाद्य एवं कृषि मंत्री थे, है ना, ये क्या थे? खाद्य एवं कृषि मंत्री थे कौन? राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। तो याद रखना है 1946 में क्या है, एंट्रिम जो है गवर्नमेंट का स्थापना हुई थी, ठीक है। चले 1939 में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की? तो सभी को पता है फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। 1939 में ही इसकी स्थापना की थी, कांग्रेस के अंदर रहते हुए ही सुभाष चंद्र बोस ने किसकी? फॉरवर्ड ब्लॉक की। अच्छा, कोई मुझे बता सकता है सुभाष चंद्र बोस का नारा कौन सा था, है ना? इन्होंने एक स्लोगन दिया था, एक नारा दिया था, कौन सा था? नहीं, बिल्कुल नहीं, जिन्ना, जिन्ना से पहले किसी ने नहीं, आशीष, जिन्ना से पहले किसी ने मांग नहीं की थी, इसलिए मैंने बताया पहली बार, पहली बार अगर पाकिस्तान की मांग की है तो वो जिन्ना ने ही की थी लाहौर अधिवेशन 1940 में, ठीक है। लेकिन पहली बार जो है पाकिस्तान नाम का शब्द किसने दिया था, ये शायद उन्नीस सौ चौंतीस चौंतीस में ही दे दिया था, चौधरी रहमत अली ने शब्द दे दिया था, ठीक है। अलग हैं दोनों क्वेश्चन, ओके।
चलिए, दिल्ली चलो और तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, वेरी गुड, है ना। दिल्ली चलो का नारा कब देते हैं ये? 1942 में ही देते हैं ना, 1942 के भारत छोड़ो के आंदोलन के समय, है ना। ध्यान रखेंगे, दिल्ली चलो और तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा के नारे किसने दिए? सुभाष चंद्र बोस ने दिए हैं। इनके नारों से क्वेश्चन बनते हैं। चलो, 1946 ईस्वी में गठित अंतरिम सरकार की कैबिनेट की अध्यक्षता किसने की थी? तो भैया यहाँ पे जवाहरलाल नेहरू ने की थी, यहाँ पे, है ना। 1946 में जो अंतरिम सरकार थी वहाँ पे उसकी अध्यक्षता, है ना, तो किसने की थी? तो भाई किसने की थी? जवाहरलाल नेहरू ने की थी, याद रखेंगे। चलो, किसने किसने चटगांव शस्त्रागार, ठीक है, चटगांव शस्त्रागार पर हमले को आयोजित किया? तो किसने? सूर्य सेन ने, है ना। तो गाइस जो चटगांव शस्त्रागार हमला था वो किसने? सूर्य सेन के नेतृत्व में होता है। अब मुझे कोई बता सकता है कि ये चटगांव शस्त्रागार है ये होता कब है, किस ईयर में होता है, ये बता दो भाई, मान जाएंगे कि हाँ क्लास में दम है, है ना, क्लास में दम है, जल्दी बताओ। चलो जल्दी से मुझे बताएंगे क्लास। जयप्रकाश नारायण, जयप्रकाश नारायण किस पार्टी से जुड़े थे? तो ये सोशलिस्ट पार्टी से जुड़े थे। कहाँ के हैं? बिहार के हैं। जेपी नारायण भी कहते हैं इनको, जयप्रकाश नारायण बिहार के हैं ना। जयप्रकाश नारायण गाइस सभी को पता है, ये क्या है, भारत छोड़ो आंदोलन के समय इन्होंने ये जेल से भी फरार हो गए थे, है ना। जेल से फरार होके नेपाल चले जाते हैं और गोरिल्ला जो युद्ध पद्धति है उसका यूज़ करते हैं, ये सभी को पता है, भूमिगत रहते हुए अंग्रेजों का सामना करते हैं। तो ये थोड़ा सा जयप्रकाश नारायण के बारे में है, बिहार के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। चटगांव बांग्लादेश, राम कह रहे हैं, वेरी गुड भाई, कहाँ पर है चटगांव शस्त्रागार? बांग्लादेश में था उस समय, है ना, वेरी गुड, चलो एकदम सही है भाई, वेरी गुड, चलो बिल्कुल सही है। तो स्क्रीनशॉट जिसको लेना है ले लेंगे। अच्छा मुझे यहाँ पे एक चीज मुझे आंसर करेंगे, मैं जो आपसे क्वेश्चन पूछती हूँ काहे नहीं आंसर करते हो, है ना। एक एक क्वेश्चन आपसे पूछते हैं, डेली आंसर किया करो, उससे क्या है ना आपका चीज़ें नॉलेज बढ़ती है। चलो सब यहाँ पे ध्यान रखेंगे गाइस, जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है भाई बहुत याद से सब्सक्राइब कर लेंगे, क्लास तो आपकी हो गई है स्टॉप, है ना। लाइक शेयर करते जाएंगे, जिसने भी लाइक नहीं किया एक प्यारा प्यारा सा लाइक कर दो और शेयर कर दो सारे ग्रुप में, है ना। कल क्लास बंद होने का रीज़न आपको बता दें, कल चली गई थी लाइट, तो आठवें क्वेश्चन पर ही आपकी क्लास बंद हो गई थी। चलो शेयर कर देंगे जिसने नहीं किया है, और गाइस बेल आइकन यहाँ से प्रेस कर लेंगे, है ना, ताकि सारे नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। याद रखेंगे अभी नौ बजे से ही आपकी सीजीएल की क्लास स्टार्ट होने वाली है, तो सभी वहां पे जुड़ जाएंगे, ठीक। गुड मॉर्निंग अमित, देखो अमित को देखो कितनी लेट आए हैं, देखो गुड मॉर्निंग और कह रहे हैं मैम मेरे से गुड मॉर्निंग मैम। चलो सात बजे होती है भाई मेरी क्लास, टाइमिंग फिर से याद कर लो, फिर से याद कर लो, क्या करूँ रोज टाइमिंग बताती हूँ आपको, डेली सेवन ए एम, है ना। डेली मेरी क्लास कब होती है भाई? सुबह सात बजे होती है, सात बजे होती है। लो याद रखना सुबह सात बजे होती है रोज क्लास, सात बजे आया करो, ठीक है। चलो कल से अमित अगर लेट आए ना, सही बात बता रहे हैं, मारेंगे, ऑनलाइन पिटाई करेंगे। गाइस हमारे तीन प्लेटफॉर्म है, एक है Sarkari Pariksha ऑफिशियल, ठीक है, जिससे भी सब्सक्राइब नहीं किया कर लेंगे। एक है Sarkari Pariksha डिफेंस एग्जाम, जो भी डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं वो इसको ज्वाइन कर लेंगे, सब्सक्राइब कर लेंगे। Sarkari Pariksha स्टेट एग्जाम, जो भी स्टूडेंट यहाँ पे स्टेट पीसीएस वगैरह कोई भी स्टेट का एग्जाम दे रहे हैं तो भाई इसको ज्वाइन कर लेंगे, ठीक है। ऑफिशियल पे तो अभी मेरी क्लास चल ही रही है। चलो चलो ठीक है, आज लेट हो गया था, न, उठ नहीं पाया, ओके टाइम से आया करो अमित, फिर भी है ना, लाइक शेयर करते जाओ। चलो सभी तो गाइस मेरी क्लास का पीडीएफ आपको मिल जाएगा किस पर, टेलीग्राम पर मिल जाएगा मेरी क्लास का पीडीएफ। चलो अब आज का क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है, मेरा काम है क्वेश्चन पूछना, है ना, आप आंसर करो मत करो। अच्छा यहाँ पे एक चीज़ बताओ आपसे, पता है मैं जहाँ भी और कहीं क्लास कराती हूँ वहाँ पे बच्चे इतना सारा कमेंट करते हैं मेरी क्लास के नीचे, बाद में देखती हूँ, जैसे अभी नहीं क्लास के बाद देखती हूँ तो मेरी क्लास के नीचे इतना सारा कमेंट होता है, आप पता नहीं क्यों इतने आ-, इतना आलस करते हो। क्लास ऑफ होते ही क्लास के नीचे कमेंट कर दिया करो जो मैं क्वेश्चन पूछती हूँ, ठीक है। चलो आज का क्वेश्चन है आपका, आज आप मुझे बताएंगे केरल के बारे में, ठीक है। केरल के प्रेजेंट में सीएम कौन है, केरल के गवर्नर कौन है, केरल की कैपिटल क्या है, और जो भी आपको केरल के बारे में जो भी विशेषता पता हो वो बता दें, ठीक है। तो देखते हैं कल बोर्ड पे अनाउंस करेंगे कि मेरी क्लास का चाणक्य कौन था, ठीक है। ये इस तरीके से रखते हैं, पूरे राज्यों के बारे में आपको उनके सीएम, उनके गवर्नर वगैरह सब याद भी हो जाएंगे, उनकी विशेषता याद हो जाएंगी, है ना, ये सारा याद हो जाएगा। फिर लेके चलेंगे कंट्रीज़ को, है ना, फिर सारी कंट्रीज़ कवर कर लेंगे। मैंने सीरियसली, आप यकीन नहीं करोगे, इसी तरीके से पूरी क्लास को कंट्रीज़ याद करा दी थी मैंने, एक क्लास में लेती थी वहाँ पे, है ना। तो ये चीज़ थोड़ा सा किया करो, है ना, मेरी क्लास ऑफ होने के बाद कमेंट बॉक्स में नीचे ये आंसर कर देना। चलो दो मई का एग्ज़ाम है, नींद कहाँ पूरी होती है। ओके अमित, अच्छा हाँ आपके एग्ज़ाम्स एमटीएस का है ना, आई थिंक एमटीएस के एग्जाम शुरू हो गए ना, ठीक है। तो मेरी क्लास ऑफ होने के बाद क्लास के नीचे कमेंट कर देना, आंसर करना। कल घोषित करते हैं हमारी क्लास का चाणक्य कौन है, जिसके सबसे ज़्यादा पॉइंट्स हो गए उसी को चाणक्य घोषित किया जाएगा। तो गाइस मैं छवि आप लोगों से विदा लेती हूँ, अलविदा लेती हूँ, मिलते हैं कल। चलो okay, bye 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 bye, सभी को बाय बाय है, सभी को बाय बाय, सभी ध्यान रखेंगे अपना, टेक केयर, सभी को, सब अपना ख्याल रखेंगे। गाइस एकदम सिर पे आ गया आपका एमटीएस का एग्जाम, जो भी एमटीएस दे रहे हैं एकदम सिर पे आ गया है ना। कुछ बच्चे अग्निवीर वगैरह भी दे रहे हैं, तो अपने एग्जाम में लगे रहे, अपने प्रिपरेशन में लगे रहे बहुत अच्छे से, है ना। जीडी का भी आपका फिजिकल वगैरह है, तो बहुत अच्छे से तैयारी करते रहें। गाइस मिलते हैं हम कल सुबह सात बजे करंट अफेयर की फिर से क्लास में, आप लोग सात बजे चुपचाप से आ जाया करो, ठीक है। ओके, विदा लेते हैं आपसे, जय हिंद, जय भारत।